सो फ्रेंड्स, आज के इस अपडेट में स्वास्थ्य विभाग यानी कि Health department से जुड़े दो वैकेंसीज़ के नोटिफिकेशन आपके साथ यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा। यानी कि दो सरकारी भर्ती के विज्ञापन मैं आपको इसमें यहाँ पे बताने वाला हूँ। दोनों ही जो विज्ञापन है ऑल इंडिया बेसिस पे ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट से अप्लाई करेंगे। इनमें इंटरव्यू में आपको इसमें आप पे शामिल होना है, यानी कि इंटरव्यू के थ्रू इसमें आपका यहाँ पे चयन है। तो इसमें नर्सिंग की पोस्ट है, डॉक्टर्स के लिए वैकेंसीज़ हैं, कुछ यहाँ पे PHYSIOTHERAPIST की पोस्ट है और भी अलग-अलग यहाँ पे पद इसमें शामिल किए जा रहे हैं। पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक करना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आगे की सभी वैकेंसीज़ की जानकारी इसी तरीके से आगे भी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है ये जो निकाला गया है national institute of technology Silchar. तो दोस्तों NIT Silchar इनकी तरफ से वैकेंसी है और यहाँ पे नॉन टीचिंग रिक्रूटमेंट आया हुआ है। 11 जुलाई को ये जानकारी अभी रिसेंटली आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे दे दी गई। इसमें पोस्ट देखिए, करीब करीब इसमें चार अलग-अलग तरीके के पद इसमें शामिल किए जा रहे हैं। इसमें नर्स की वैकेंसी है, PHYSIOTHERAPIST की वैकेंसी है, आयुर्वेद DOCTOR की वैकेंसी है और मेडिकल ऑफिसर, ये पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गई। तो ये चार अलग-अलग पोस्ट है और देखिए नंबर ऑफ वैकेंसी भी देख लीजिए, सभी में एक एक पद इसमें यहाँ पे शामिल आप लोगों के लिए कर लिए गए हैं। अब जल्दी से क्वालिफिकेशन भी देखिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे अप्लाई करना है, फिर then दूसरा नोटिफिकेशन भी मैं आपको यहाँ पे ले चलूँगा। तो मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है तो एमबीबीएस जो डॉक्टर्स हैं आप लोग इसमें अप्लाई करें और रजिस्ट्रेशन भी स्टेट मेडिकल किसी भी मेडिकल काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। इसके बाद जो अगली पोस्ट है वो डॉक्टर्स के लिए, आयुर्वेद DOCTOR के लिए, तो इसमें बी एम एस की डिग्री आप लोगों से मांगी जा रही। इसके बाद PHYSIOTHERAPIST की जो पोस्ट है इसमें डी पी टी आप लोगों से मांगा जा रहा है, डिप्लोमा फिजियोथेरेपी में, और डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्स है फिजियोथेरेपी में, आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे। और बी पी टी कैंडिडेट्स भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब आ जाते हैं नर्स की पोस्ट के लिए। तो नर्स की पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखी गई GNM यानी कि जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफ, तो GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स अप्लाई करें। Auxiliary nursing and midwife ANM candidates भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जो कैंडिडेट्स डिप्लोमा रखते हैं हेल्थ असिस्टेंट में, आप लोग भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। और नर्सिंग काउंसिल में इसमें आपको रजिस्ट्रेशन भी चाहिए और स्टेट नर्सेज या मिडवाइफ्स के अंतर्गत आपके पास यहाँ पे रजिस्ट्रेशन है तो भी आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। और बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट्स भी आप लोग इसमें आवेदन करेंगे और मास्टर कोर्स है नर्सिंग में, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो बीएससी, GNM, ANM और डिप्लोमा हेल्थ असिस्टेंट वाले ये सभी आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया ये वैकेंसी आप लोगों के लिए रहेगी। जॉब किस तरीके की रहने वाली है इसके बारे में फर्स्ट पॉइंट में जानकारी दे दी गई। आपकी क्वालिफिकेशन जो है 29 जुलाई तक ये आपको जो है यहाँ से इस डेट से जो है आपको यहाँ पे सारी चीज़ें आपके पास कंप्लीट आपके पास होना चाहिए।
डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल होना है तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म नीचे मिल जाएगा, इसको पूरा फिलअप कर लेना और डायरेक्टली इंटरव्यू में शामिल हो जाना है। कब जाना है? उनतीस जुलाई को, ठीक है, सुबह दस बजे से साढ़े ग्यारह बजे के बीच रिपोर्टिंग करनी है। कहाँ पे जाना है? NIT Silchar. तो यहाँ पे जो है आप लोगों का इंटरव्यू कंडक्ट यहाँ पे कराया जाएगा। सभी चीज़ें आपको अपने ओरिजिनल फॉर्म में और फोटोकॉपी के फॉर्म में सेल्फ अटेस्ट करके फोटोकॉपी का सेट ये आप लोग लेकर जाएंगे और दो रिसेंट पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ ये भी आप लोग कैरी करके ले जाएंगे। बाकी की सारी जानकारी आप लोग जो है इसमें यहाँ पे पढ़ सकते हैं। ये वैकेंसी परमानेंट नहीं है, छः महीनों के लिए आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलेगी, जिसको आगे बढ़ा के एक्सटेंड भी किया जा सकता है, ठीक है। तो ये पहला नोटिफिकेशन था। इसके बाद जो दूसरे वैकेंसी का नोटिफिकेशन है, दूसरी वैकेंसी की यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है, NIHMANS की तरफ से यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई। National Institute of Mental Health and Neuro Sciences Bengaluru, इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट आया है, नोटिफिकेशन जारी हुआ है। आठ जुलाई को ये जानकारी इसमें आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे दे दी गई है। नॉन मेडिकल फील्ड में रिसर्च साइंटिस्ट की पोस्ट है, एक पद है, छप्पन हज़ार रुपये सैलरी है इसमें। P H D M Phil candidates जो है फर्स्ट क्लास से यहाँ पे कोर्स है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे, ठीक है। और इसमें रीड राइट और स्पीक कन्नड़ लैंग्वेज आपको यहाँ पे बोलना और लिखना और यहाँ पे समझना आपको इसमें आना चाहिए। कुछ यहाँ पे देखिए आपको अदर इन्फॉर्मेशन भी दी गई है, क्या वर्क प्लेस आपकी बेंगलोर रहेगी और पैंतीस वर्ष उम्र यहाँ पे रखी गई, तीन वर्ष के लिए आपको ज्वाइनिंग मिलेगी। इसके लिए आपको लिंक दी जा रही है, इसके थ्रू आप लोग अपना आवेदन करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों देखिए तीन वर्ष के लिए तो मिलेगी मिलेगी, लेकिन शुरुआत में इनिशियल अपॉइंटमेंट छः महीने के लिए आपका रहेगा। इसके बाद project technical support grade two ये पोस्ट है, बीस हज़ार रुपये सैलरी है, एक पद इसमें है। और डिप्लोमा जो कैंडिडेट्स हैं ग्रेजुएशन कोर्स रखते हैं या फिर पब्लिक हेल्थ में, सोशल वर्क में, साइकोलॉजी में, ठीक है, या फिर नर्सिंग है बीएससी में, यानी कि Bsc Nursing है, आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कन्नड़ लैंग्वेज को रीड राइट स्पीक ये जो है आपको यहाँ पे आना चाहिए। और यदि आपके पास कुछ और एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। साथ ही साथ इसमें वर्क प्लेस बेंगलोर आपको यहाँ पे बताई जा रही, तीस साल उम्र रखी गई। शुरुआत छः महीनों के लिए आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, जो कि तीन वर्ष तक जो है आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग दी जा सकती है। और ये एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक है, इस पर क्लिक करके आप लोग जो है फॉर्म को फिलअप कर लेना और इसके लिए इंटरव्यू आपका कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। और आवेदन करने की लास्ट डेट है, यानी कि जो भी लिंक आपको दी गई है आप लोगों को आ, सिर्फ यहाँ पे विज्ञापन के जारी होने से चौदह दिन का समय आपको दिया जा रहा। तो विज्ञापन देख लीजिए, ये आठ जुलाई को जारी हुआ, तो यहाँ से आप लोग जो है चौदह दिन फोर्टीन डेज़ जो है आप लोग जो है कैलकुलेट कर लेना, आपका आवेदन ऑनलाइन मोड में पहुँच जाना चाहिए।
और यहाँ पे एक पॉइंट जो है आपको बोला गया है, जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करेंगे, notification number, date, email ID, contact number, postal address, ठीक है, ये सभी चीज़ें आपको बिल्कुल सही सही आपको इसमें फिल करना है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं जो क्वालिफिकेशन रखते हैं, आपको अपना रेज्यूम है और जो आपका एज प्रूफ है, जो आपका डिग्री है, डिप्लोमा है, सर्टिफिकेट है, ये आपको ईमेल आईडी पे एक सिंगल पीडीएफ फाइल बना के और साथ ही साथ जो भी आपको फॉर्म की जो लिंक दी गई है, ठीक है, दोनों पे आपको भेजना होगा। गूगल फॉर्म की लिंक आपको दोनों पोस्ट की मैंने बता दी, इस वाले की ये है और ऊपर वाले की भी इसी तरीके से दी गई है, तो उस पर भी भेजना और इस ईमेल आईडी पे भी आपको भेजना है। तो जो भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने कवर की, ऑल इंडिया बेसिस पे दोनों वैकेंसीज थी और ये जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कराई। अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को इस वीडियो को क्या करना है, आपको शेयर कर देना है। आपके सभी व्हाट्सएप के फ्रेंड्स और आपके व्हाट्सएप के जितने भी आपके ग्रुप्स हैं सभी में इस वीडियो को शेयर कर दें। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, जिससे सभी वैकेंसीज़ की जानकारी भी मिलती रहे। तो वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.